हेलो दोस्त, मैं Dr. Abhay Ranjan Pathak और आप देख रहे हैं pathak_ayurveda. तो टाइटल और थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाला हूं। तो इस video को लास्ट तक देखिएगा ताकि आयुर्वेद से संबंधित सही और सटीक जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए video को शुरू करते हैं। यह मुर्गा का फूल है, इसे मोर शिखा भी कहते हैं। इसका फूल मोर और मुर्गे की शिखा की तरह दिखाई देता है, इसीलिए इसे मुर्गा का फूल या मोर शिखा कहते हैं। इसे कहीं-कहीं लाल मुर्गा भी कहते हैं। इसके फूलों का उपयोग सजावटी काम में किया जाता है। इसके पत्तियों एवं फूलों को सब्जी के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। भारत, पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका में सब्जी के रूप में इनकी खेती होती है। इस मुर्गा के फूल का वैज्ञानिक नाम सेलोसिया है, जो एक खाने योग्य सजावटी पौधा है। इसका अंग्रेजी नाम कॉकसकुम है। इसे संस्कृत में मयूर शिखा, मयूर चूड़ा, मधुछंदा, बखाबला, सुखिया, सिखीन कहते हैं। इसे मराठी में मोर सेंडी, बांग्ला भाषा में लाल मोरग, तेलुगु में मा-, माइर झीपा तथा ओडिया में मयूर चूड़िया कहते हैं। इसे मेरे यहाँ ए, क्या बोलते हैं, इसे मेरे यहाँ जो है ए, जटामांसी के नाम से जाना जाता है। इस पौधे को घर के अंदर या बाहर कहीं भी उगाया जा सकता है। यह फूल लाल, गुलाबी, बैंगनी रंग के होते हैं। इसकी कुछ प्रजाति सफ़ेद या सिल्वर और पीली भी होती है। लाल रंग का मुर्गा केस सभी जगह मिल जाते हैं। इसे बगीचों में सुंदरता के लिए लगाया जाता है। यह जंगली पौधे खरपतवार के रूप में भी उगते हैं। इसमें छोटे-छोटे काले बीज होते हैं जो दवा के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। यह पौधा सर्दी में उगता है और फरवरी मार्च तक सूखने लगता है। तो यह मार्च का अंतिम दिन था, इसीलिए देखिए यह पौधा सूख रहा था, तो हम सोचे हैं कि क्यों ना इस पर पहले video बना लूँ। यदि किसी व्यक्ति को शरीर में पथरी हो गई हो और उसे काफ़ी दिक्कत हो रहा हो तो आप इसके बीज को भूनकर चूर्ण बना लें और उसका सेवन दिन में दो बार शहद के साथ करें तो आपकी पथरी की समस्या पूर्णतः ठीक कर देगा। यह पथरी को गलाकर पेशाब के रास्ते बाहर निकाल देता है। पथरी के मरीज के लिए यह काफ़ी फायदेमंद है और आपके गुर्दों को साफ एवं स्वच्छ रहता है। यदि महिलाओं में मासिक धर्म की समस्या हो, अधिक अधिक रक्तस्राव हो रहे हो, मासिक धर्म का समय सही नहीं हो तो आप इसके फूल को क्वाथ यानी इसके फूल का शरबत बनाकर पिए तो मासिक धर्म से जुड़ी हर समस्या पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है तथा सफ़ेद पानी और लिकोरिया के बीमारी को भी ठीक करने में यह मददगार साबित हुआ है।
यह जोड़ों का दर्द, गठिया, सूजन में भी प्रयोग किया जाता है। इसके पंचांग का पेस्ट तैयार करें और आप इसे जहां भी दिक्कत हो वहां इसे लगाएं। यह प्रक्रिया एक माह तक करना है। इससे आपके जोड़ों का दर्द, गठिया, सूजन में काफ़ी लाभ होगा। इस मुर्गा फूल के बीजों का चूर्ण बनाकर सेवन करने से आपको मधुमेह की समस्या कभी नहीं होगी। तो इतने सारे फायदे हैं इस मुर्गा केस के पौधे का, तो आप इसका प्रयोग जरूर। यदि किसी को बवासीर की समस्या हो तो आप इस मुर्गा केस के फूल के पत्तियों को रोज दिन में दो बार चबाकर खाएं तो आपका पुराना से पुराना बवासीर जड़ से ठीक हो जाता है, चाहे वह बवासीर खूनी हो या वादी हो। यह यह दोनों तरह के बवासीर को जड़ से ख़त्म कर देता है। यदि किसी महिलाओं में श्वेत प्रदर या लिकोरिया की समस्या हो तो उसे भी इसके पत्तियों का सेवन करना चाहिए। इसके पत्तियों को रोज़ खाली पेट से में सेवन करने से महिलाओं की जुड़ी हर समस्या ठीक हो जाएगी। श्वेत प्रदर एवं लिकोरिया जैसी बीमारी जड़ से नष्ट हो जाएंगे। यदि किसी को मुंह में छाले पड़े हो, मुंह के छाले लाद की गर्मी के कारण बार बार होते हैं। यदि किसी को मुंह की छाले बार बार होते हों तो उसे इस मुर्गा फूल के बीज को पीसकर काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। यह प्रक्रिया दस दिनों तक करना है और दिन में दो बार करना है, जिससे मुंह के छाले पूर्ण रूप से ठीक हो जाएंगे। वह पेट की गर्मी को ठीक करता है, इस कारण मुंह के छाले आना बंद हो जाते हैं। यदि किसी को पेशाब में जलन हो या रुक रुक कर पेशाब आता हो या पेशाब पीला हो रहा हो तो इसे भी इसके बीज का काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। इसके बीज के तासीर काफ़ी ठंडे होते हैं, जिस कारण पेशाब में होने वाले सभी बीमारी, मूत्र रोग विकार जड़ से खत्म हो जाता है।
तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर video अच्छा लगा हो तो इसे एक धन्यवाद स्वरूप लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह के इंफॉर्मेटिव video आपको हमेशा मिलता रहे।